आगे बढ़ने से पहले, यदि आप भी हमारी तरह प्रकृति के चमत्कारों से मोहित हैं, तो वन्यजीवों के बारे में अधिक दिलचस्प रहस्य जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Habitat loss. बाघ, जो कभी विशाल क्षेत्रों में व्यापक रूप से फैले हुए थे, दो प्रमुख खतरों के कारण उनकी आबादी में भारी गिरावट आई है: निवास स्थान की हानि और अवैध शिकार। वनों की कटाई और शहरी विस्तार जैसी मानवीय गतिविधियों के कारण उनके हैबिटेट खतरे में हैं। हमें उनके हैबिटेट को बचाना चाहिए तथा उनके कंजर्वेशन के लिए अनगिनत प्रयास करने चाहिए। इस तरह के प्रयास न केवल बाघों की रक्षा करते हैं बल्कि अनगिनत अन्य प्रजातियों की भी रक्षा करते हैं जो इन आवासों को अपना घर कहते हैं। एपेक्स प्रीडेटर्स के रूप में बाघ अपने पारिस्थितिक तंत्र के नाजुक संतुलन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिससे जैव विविधता के संरक्षण के लिए उनका संरक्षण महत्वपूर्ण हो जाता है। प्राकृतिक आवासों के विनाश के कारण बाघों के पनपने के लिए उपलब्ध स्थान में उल्लेखनीय कमी आई है। इसके साथ ही काले बाजार की मांगों को पूरा करने के लिए उनके खालों, हड्डियों और शरीर के अन्य अंगों के अवैध शिकार ने समस्या को और बढ़ा दिया है। इस तत्काल संकट के जवाब में दुनिया भर में समर्पित संरक्षण संगठन और सरकारें बाघों के आवासों की रक्षा और उन्हें सेफगार्ड करने के लिए एक साथ आई हैं। संरक्षित क्षेत्रों और राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना करके ये पहल बाघों को स्वतंत्र रूप से घूमने और पनपने के लिए सुरक्षित आश्रय प्रदान करती हैं। बाघों के अस्तित्व के लिए समुदायों को शामिल करना सफल बाघ संरक्षण की कुंजी में से एक बाघ के आवासों के पास रहने वाले स्थानीय समुदायों को शामिल करना है। ये समुदाय अक्सर बाघों के समान जंगलों और संसाधनों पर निर्भर होते हैं, उनके अस्तित्व पर गहरा प्रभाव पड़ता है। संरक्षण संगठन इन समुदायों के साथ मिलकर काम करते हैं, स्थायी प्रथाओं के लिए शिक्षा और प्रोत्साहन प्रदान करते हैं।
ऐसा करने से उनमें अपनी प्राकृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए स्वामित्व और गर्व की भावना पैदा होती है, जिससे अवैध शिकार की घटनाओं में कमी आती है और मानव बाघ संघर्ष में उल्लेखनीय कमी आती है। जब स्थानीय समुदाय संरक्षण प्रयासों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, तो वे बाघों को नुकसान से बचाने में महत्वपूर्ण सहयोगी बन जाते हैं। वे जमीन पर आंख और कान के रूप में काम करते हैं और अधिकारियों को किसी भी संभावित खतरे या अवैध गतिविधियों के बारे में सचेत करते हैं। इसके अलावा पर्यावरण पर्यटन पहल में स्थानीय लोगों को शामिल करके यह वैकल्पिक आजीविका के अवसर पैदा करता है, प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव को कम करता है और मनुष्यों और वन्यजीवों के बीच अधिक सामंजस्यपूर्ण सह अस्तित्व को बढ़ावा देता है। बाघों पर नजर रखने में तकनीकी का उपयोग। तकनीकी प्रगति ने बाघ संरक्षण प्रयासों में क्रांति ला दी है, जिससे शोधकर्ताओं और संरक्षणवादियों को अमूल्य उपकरण उपलब्ध हुए हैं। कैमरा ट्रैप और सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम इन प्राणियों को परेशान किए बिना सुदूर और दुर्गम क्षेत्रों में बाघों की आबादी की निगरानी करने में गेम चेंजर रहे हैं। बाघ क्षेत्रों में रणनीतिक रूप से लगाए गए कैमरा ट्रैप के साथ शोधकर्ता बाघों और अन्य वन्यजीवों के फोटोग्राफिक साक्ष्य एकत्र कर सकते हैं, जिससे उन्हें जनसंख्या घनत्व का अनुमान लगाने और समय के साथ व्यक्तिगत बाघों की गतिविधियों को ट्रैक करने की क्षमता मिलती है। बाघ के व्यवहार और गतिविधि पैटर्न को समझने में सैटेलाइट ट्रैकिंग सिस्टम भी अपरिहार्य साबित हुए हैं। बाघों को जी पी एस कॉलर लगाकर शोधकर्ता दूर से उनकी गतिविधियों की निगरानी कर सकते हैं, उनके पसंदीदा आवासों की पहचान कर सकते हैं और अन्य प्रजातियों के साथ उनकी बातचीत का अध्ययन कर सकते हैं। ये डेटा उनके आवासों के संरक्षण और मानव वन्यजीव संघर्ष को कम करने के उपायों को लागू करने के बारे में सूचित निर्णय लेने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इन तकनीकी प्रगति ने संरक्षण प्रयासों की प्रभावशीलता में महत्वपूर्ण योगदान दिया है और बाघ पारिस्थितिकी के बारे में हमारी समझ को बढ़ाया है, जिससे अधिक लक्षित और सफल संरक्षण रणनीतियों के निर्माण में सहायता मिली है।
बाघ संरक्षण के लिए जागतिक सहयोग। बाघ संरक्षण व्यक्तिगत देशों या संगठनों तक ही सीमित नहीं है। इसके लिए अभूतपूर्व पैमाने पर वैश्विक सहयोग की आवश्यकता है। बाघ पूरे एशिया के कई देशों में पाए जाते हैं और उनकी सुरक्षा के लिए साझा चुनौतियों से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की आवश्यकता है। इस तरह के सहयोग के माध्यम से ज्ञान, संसाधन और सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा किया जाता है, जिससे संरक्षण परियोजनाओं का प्रभाव बढ़ता है। यह एकजुट दृष्टिकोण सीमा पार अवैध शिकार और बाघ के अंगों की तस्करी जैसे मुद्दों से निपटने में भी मदद करता है। इसके अलावा धन और विशेषज्ञता का एकत्रीकरण अधिक व्यापक संरक्षण प्रयासों की क्षमता देता है और बाघों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए दीर्घकालिक योजनाओं के कार्यान्वयन में योगदान देता है। ये अंतर्राष्ट्रीय साझेदारियां सामूहिक जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देती हैं, इस बात पर जोर देती हैं कि बाघ संरक्षण एक वैश्विक मुद्दा है जिसके लिए जीवन के सभी क्षेत्रों और भौगोलिक सीमाओं के पार के लोगों के प्रयासों की आवश्यकता है। संरक्षण की सफलता की कहानियां आशा जगाती हैं। बाघ संरक्षण प्रयासों को महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन सफलता की कहानियां भी हैं जो उनके भविष्य के लिए आशा को प्रेरित करती हैं। भारत और नेपाल जैसे देशों में मजबूत अवैध शिकार विरोधी उपायों और समर्पित संरक्षण प्रयासों के कारण बाघों की आबादी में वृद्धि हुई है। गश्त तेज करने, कड़े वन्यजीव संरक्षण कानून लागू करने और बाघ संरक्षण के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने से इन देशों में सकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं। उदाहरण के लिए, भारत ने एक उल्लेखनीय मील का पत्थर मनाया जब उसकी बाघों की आबादी दो हज़ार छह में लगभग एक हज़ार चार सौ ग्यारह से बढ़कर दो हज़ार बाईस में तीन हज़ार छह सौ बयासी हो गई। इसी तरह नेपाल की संरक्षण सफलता की कहानी का श्रेय संरक्षित क्षेत्रों की स्थापना, सामुदायिक भागीदारी और विभिन्न हितधारकों के साथ सहयोग को दिया जाता है। ऐसी उपलब्धियां दर्शाती हैं कि जब भावुक व्यक्ति और संगठन सरकारी समर्थन के साथ एक साथ आते हैं तो सकारात्मक बदलाव हासिल किया जा सकता है।
आपको इनमें से कौन सा तथ्य इंटरेस्टिंग लगा, या फिर बाघों के बारे में कहने के लिए आपके पास कुछ है तो हमें कमेंट्स में बताएं। बाघों की दुनिया की इस रोमांचकारी यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद, और हमेशा की तरह बेझिझक इस विस्मयकारी यात्रा को अपने दोस्तों और साथी प्रकृति प्रेमियों के साथ साझा करें। आइए मिलकर प्राकृतिक दुनिया के रहस्यों को उजागर करना जारी रखें और हमारे चारों ओर मौजूद सुंदरता और विविधता को अपनाएं। ऐसी दिलचस्प चीजों के बारे में और भी जानने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाना ना भूलें। अगली बार तक जिज्ञासु बने रहें, जंगली बने रहें और प्रकृति के चमत्कारों को हम सभी को प्रेरित करते रहने दें।